हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका SABKA EDUCATION में। और आज हम लोग पढ़ेंगे physical properties of Alcohol. तो चलिए इसे समझने के लिए चलते हैं SABKA EDUCATION में।
सो फ्रेंड्स, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस वीडियो से लाभ मिलता रहे। तो चलिए समझते हैं कि physical properties of Alcohol क्या होता है। इसमें पहला पॉइंट होगा boiling point. The boiling point of alcohol increase with increase the number of carbon. जब Alcohol का बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज करते हैं तो उसका नंबर ऑफ कार्बन भी इंक्रीज हो जाता है। जिस Alcohol में जितना ज़्यादा नंबर ऑफ कार्बन होगा उसका बॉइलिंग पॉइंट उतना ज़्यादा होगा। ये देखिए कुछ एग्जाम्पल है। ये है मिथाइल Alcohol, दूसरा है इथाइल Alcohol और तीसरा है वन प्रोपेनॉल भी इसको कहते हैं या प्रोपाइल Alcohol या इसको प्राइमरी Alcohol भी कहते हैं। तो इन तीनों में सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा प्राइमरी Alcohol का, फिर उसके बाद होगा इथाइल Alcohol का, फिर उसके बाद होगा मिथाइल Alcohol का। प्राइमरी Alcohol का बॉइलिंग पॉइंट इसलिए सबसे ज़्यादा होगा क्योंकि इसमें नंबर ऑफ कार्बन बहुत ज़्यादा है, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा प्राइमरी Alcohol का ग्रेटर देन इथाइल Alcohol का ग्रेटर देन मिथाइल Alcohol का। और सबसे कम मिथाइल Alcohol का इसलिए होगा क्योंकि इसमें नंबर ऑफ कार्बन बहुत कम है, तो इसका बॉइलिंग पॉइंट कम होगा। और सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा प्राइमरी Alcohol का ग्रेटर देन, फिर उसके बाद होगा इथाइल Alcohol का ग्रेटर देन, उसके बाद होगा मिथाइल Alcohol का। Boiling point directly proportional to होता है सरफेस एरिया। जितना ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा उतना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा। दूसरा पॉइंट है solubility. Alcohol are soluble in water due to presence of hydrogen bonding. The tendency of solubility will be decrease with increase in number of carbon. Alcohol soluble होता है वाटर में हाइड्रोजन बॉन्डिंग के प्रेजेंस में। सोलुबिलिटी का टेंडेंसी डिक्रीज हो जाता है जब Alcohol में नंबर ऑफ कार्बन इंक्रीज होता है। ये देखिए Alcohol है और ये प्राइमरी Alcohol है। यहाँ पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बॉन्डिंग को कुछ इस तरह से लिखे हैं क्योंकि ये सोलुबल होता है वाटर में। जैसे ही इस Alcohol में नंबर ऑफ कार्बन को इंक्रीज करेंगे तो इसका जो सोलुबिलिटी टेंडेंसी है वो डिक्रीज हो जाएगा।
Solubility directly proportional to होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग। जिस Alcohol में जितना ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगा वो उतना ज़्यादा सोलुबल होगा। तो आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आ रहा तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ फ्रेंड्स, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा। तो हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। सो अभी के लिए थैंक यू.